जय माता दी दोस्तों, TAPOBHOOMI Classes में मैं अवधेश भदौरिया आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमपी टेट वर्ग दो की परीक्षाएँ चल रही हैं और साइंस का जो आज का और पिछली शिफ्ट का जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें जिस तरीके के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जो न्यूमेरिकल्स पूछे जा रहे हैं, छोटे-छोटे न्यूमेरिकल्स हैं, बिल्कुल सरल हैं, उन्हीं को लेकर मैंने ये वीडियो लेक्चर बनाया है। ठीक है दोस्तों, इस लेक्चर में हम सबसे पहले ये समझ लें कि हम क्या-क्या पढ़ेंगे। दोस्तों इसमें बहुत सारे टॉपिक कवर कर दिए हैं मैंने, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगा, मैं केवल इतने तरीके से पढ़ाऊंगा कि न्यूमेरिकल जब आपके सामने आए तो आप उसको सॉल्व कर दो। ठीक है, तो दोस्तों इसमें हम क्या पढ़ेंगे, आयाम, आवृत्ति, तरंगदैर्ध्य, आवर्तकाल, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। ठीक है, क्योंकि इनसे डेली दो प्रश्न आ रहे हैं। ठीक है, एक या दो प्रश्न इनसे आ रहे हैं। उसके बाद दोस्तों ध्वनि से संबंधित प्रश्न आ रहे हैं। ठीक है, अगर हम इसको अच्छे से पढ़ लेंगे तो ध्वनि से संबंधित प्रश्न अपने आप हो जाएँगे। अब दोस्तों जैसे कि ध्वनि से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं तो हो सकता है कल को प्रतिध्वनि से संबंधित प्रश्न भी आ जाएं। तो मैंने यहाँ पर प्रतिध्वनि का कंसेप्ट भी आपको समझा दिया है और एक सवाल प्रतिध्वनि का भी करा दिया है इस लेक्चर में। उसके बाद दोस्तों सरल आवर्त गति से प्रश्न आ रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर सरल लोलक को पढ़ लेंगे। अगर हम सरल लोलक को पढ़ लेंगे तो वही पूरा सरल आवर्त गति भी उसी तरीके की रहेगी, यानी कि किसी भी तरीके का प्रश्न आ जाएगा हम देख लेंगे यहाँ पर। ठीक है, इसके पहले दोस्तों मैंने दो साल आईआईटी जेई के लिए फिजिक्स पढ़ाया है, तो मुझे काफ़ी एक्सपीरियंस है कि फिजिक्स किस तरीके का क्या है, आपको बिल्कुल समझ में आएगा। आप बस पूरा लेक्चर देखिए अपने तरीके से, ठीक है, और आपके सवाल ज़रूर बनेंगे। बहुत सरल आ रहा है, जितने भी लोग ये कह रहे हैं कि इलेवन ट्वेल्थ का आ रहा है तो ऐसा कुछ नहीं है, सिक्स सेवन्थ एट्थ तक का ही आ रहा है, आप ये मान के चलें। तो मैं सबसे पहले आपको तरंग के बारे में बताऊं, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर एक तरंग का ये चित्र हम मैंने वाइब्रेशन का यहाँ पर आपको ब-, बना दिया है। ठीक है, इसमें ज़्यादा चीज़ें नहीं समझेंगे हम कि कैसे हुआ, क्या बना, क्या है, अनुदैर्ध्य अनुप्रस्थ, ये चीज़ें ज़्यादा समझने की नहीं है, और जहाँ तक है ये चीज़ें आपको आती भी होंगी। मैं यहाँ पर इस तरीके से पढ़ा रहा हूँ कि जो न्यूमेरिकल्स में आपको दिक्कत जा रही है वो क्लियर हो जाए, थ्योरी तो आपसे बनती ही है। ठीक है दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको समझाना चाहता हूँ कि तरंग दैर्ध्य क्या होती है, वेवलेंथ क्या होती है। ये जो ग्राफ बना है इससे आप ये समझ लीजिए, ये जो अक्ष है ये समय को बता रही है, ये जो अक्ष है ये आपकी समय को बता रही है, और ये वाली अक्ष आपकी दूरी को बता रही है कि को, कोई कण है इतने समय पर इतनी दूरी, फिर इतना इतना ऐसे करके चल रहा है। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि कोई भी तरंग है उसके एक चक्कर को क्या कहते हैं। जैसे मान के चलो ये स्थिति यहाँ अभी जीरो पर है और ये ऊपर गई ऊपर गई, यहाँ मैक्सिमम हो गई, उसके बाद फिर नीचे आई, नीचे नीचे आके और यहाँ पर मिनिमम हो गई, उसके बाद फिर ऊपर आके यहाँ पे जाके फिर से वहीं पे आ गई। यानी इतने इतने को हम एक चक्कर बोलेंगे कि एक चक्कर तरंग ने पूरा कर लिया। यहाँ ज़ीरो से चालू हुई थी, मैक्सिमम पहुँची, फिर ज़ीरो हुई, फिर नीचे की तरफ माइनस की तरफ मैक्सिमम पहुँची, उसके बाद फिर ज़ीरो हो गई। तो इसको हम पूरे को एक चक्कर बोलते हैं। अब दोस्तों एक चक्कर तो मैंने ऐसे आपको बता दिया, लेकिन इसको हिंदी में बोलते हैं एक आवर्त या एक दोलन या फिर एक पीरियड, इंग्लिश में बोलें तो, ठीक है, आवर्त, दोलन या पीरियड, ठीक है। तो ये जो इसको क्या कहते हैं, एक चक्कर, ठीक है। ये चक्कर आप कहीं से भी कहीं से देख सकते हैं। यहाँ देखो सबसे ऊंचे बिंदु से यहाँ से आपको पूरा एक चक्कर गिनना है, तो यहाँ से ऐसे चले, फिर ऊपर पहुँचे और उसके बाद देखो पहले ऊपर थे एक पोजीशन, नीचे आए, फिर यहाँ पर आए और फिर ऊपर पहुँच गए। इस पूरे को अपन क्या कह देंगे, एक चक्कर हो गया, ठीक है। तो दोस्तों आपको एक चक्कर, एक आवर्त, एक दोलन समझ में आया, ठीक है। अब दोस्तों इस एक आवर्त में उसने जितनी दूरी तय करी है, ये देखो ये जो कण है जिस उसने तरंग ने जितनी दूरी तय करी है इस एक चक्कर में, उसको हम तरंग दैर्घ्य कहते हैं, वेव लेंथ कहते हैं। क्या कहते हैं, वेव लेंथ, ठीक है। देखो वेव, वेव आपकी जा रही है और वेव की लेंथ, वेव की लंबाई कितनी है, जब एक वेव कंप्लीट हो जाए ना तो उसकी लेंथ कितनी है, कितनी है, उसको हम वेव लेंथ कहते हैं या तरंग दैर्घ्य कहते हैं, इसको लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ, यहाँ इस बिंदु से लेके यहाँ तक की जो लेंथ होगी, इसको जो लंबाई को हम नापेंगे उसको क्या कहेंगे हम, वेव लेंथ कहेंगे, ठीक है। अगर वेवलेंथ एक सेंटीमीटर है, इसका मतलब है एक चक्कर में एक सेंटीमीटर दूरी तय करती है आपकी वेव, आपकी तरंग एक स-, एक, अ, एक चक्कर में, एक आवर्त में या एक दोलन में एक सेंटीमीटर दूरी तय करती है। समझ गए तरंग दैर्घ्य क्या है। अब हम देखें दोस्तों आवृत्ति। आवृत्ति को थोड़ा अच्छे से समझ लीजिए, ये हर एक प्रश्न में आएगा, जो भी इनसे रिलेटेड प्रश्न आएगा उसमें आवृत्ति जरूर होगी और इसको आप समझ लीजिए। आवृत्ति क्या होती है दोस्तों? आवृत्ति इकाई समय में जितने चक्कर पूरे कर लिए जाएं, जितने आवर्त कंप्लीट कर लिए जाएं, उसको आवृत्ति कहते हैं। आवृत्ति यानी कितनी बार आया, आवृत्ति यानी कोई भी चीज़ कितनी बार आई, फ्रिक्वेंसी, इंग्लिश में बोले फ्रिक्वेंसी, कितनी फ्रिक्वेंसी है, ठीक है। यानी कि अब इकाई समय क्या है, ऐसा ही मात्रक हम बनाना चाहते हैं आवृत्ति का, तो इकाई समय क्या है, वहाँ पर समय को सेकंड में नापते हैं, किस एसआई में, किसमें, सेकंड में। यानी कि एक सेकंड में जितने दोलन कंप्लीट करेगी आपकी वेव, उसको आप क्या कहेंगे, आवृत्ति कहेंगे। एक सेकंड में जितने दोलन कंप्लीट करेगी उसको क्या कहेंगे आप, आवृत्ति, ठीक है। तो दोस्तों आवृत्ति कैसे हम समझ, समझ जाएं किस तरीके से, जैसे मान के चलो ये जो एक चक्कर है, ये जो एक चक्कर आपका कंप्लीट हो गया ना, एक आवर्त कंप्लीट हो गया, ये आवर्त मान के चलो आधा सेकंड में कंप्लीट होता है। कितने सेकंड में कंप्लीट होता है? आधा सेकंड में। तो एक सेकंड में कितने आवर्त कंप्लीट होंगे? दो आवर्त कंप्लीट होंगे। तो हम कह देंगे दो आवर्त प्रति सेकंड इसकी आवृत्ति है। क्या कहेंगे? दो आवर्त प्रति सेकंड, या कह दें दो दोलन प्रति सेकंड, या कह दें दो पीरियड प्रति सेकंड इसकी आवृत्ति है। अब दोस्तों ये आवर्त प्रति सेकंड को हम हर्ट्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हर्ट्स, एच जेड इसका चिन्ह होता है, आवर्त प्रति सेकंड, ठीक है। तो आवृत्ति हर्ट्स हो जाएगी। जैसे अगर ये मान के चलो दशमलव पाँच सेकंड में एक चक्कर पूरा करता है तो इसकी आवृत्ति कितनी हो जाएगी? दो आवर्त प्रति सेकंड, तो उसको क्या बोलेंगे? दो हर्ट्स। ऐसे कहीं पर आवृत्ति दी गई है पचास हर्ट्स, इसका मतलब क्या है? एक सेकंड में पचास आवर्त पूरे हो जाते हैं उस तरंग के, ठीक है, उस वेव के पचास आवर्त पूरे हो जाते हैं। अब दोस्तों हम आते हैं आवर्तकाल पर। किस पर आते हैं? आवर्तकाल। आवर्तकाल दोस्तों बहुत सरल है। एक चक्कर पूरा करने में जितना समय लगता है उसको हम आवर्तकाल कहते हैं। जैसे ये चक्कर अभी वेव थी उसको कितना समय लग रहा था? दशमलव पाँच सेकंड, तो उसको हम क्या कहेंगे? आवर्तकाल कह देंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर एक महत्वपूर्ण चीज़ है, अभी हम सवाल देखेंगे। हाँ हाँ, अब जैसे यहाँ पर आवर्तकाल कितना दिखा रहे हैं, ये देखो ये जीरो से लेके टी समय तक पहुँच गया, ये टी समय लगा, उसके बाद टी से टू टी, ये टी समय लगा एक दूसरा आवर्त पूर्ण पूरा होने में, फिर टी समय लगा तीसरा आवर्त पूरा होने में, तो यहाँ पर आवर्तकाल कितना है? स्मॉल टी, ठीक है। अब आवृत्ति और आवर्तकाल में संबंध को समझ लेते हैं। यहाँ पर एक सवाल है, बाद में करेंगे, पहले आवृत्ति और आवर्तकाल के संबंध को समझें। हाँ, ये वाली स्लाइड पहले कंप्लीट करते हैं। आवृत्ति व आवर्तकाल में संबंध। दोस्तों आवृत्ति क्या होती है कि एक सेकंड में कितने, एक सेकंड में कितने दोलन किए गए हैं उसको आवृत्ति कहते हैं। और आवर्तकाल ये होता है कि एक, एक जैसे ये थी आपकी वेव, ठीक है, एक चक्कर लगाने में कितना समय लगा है उसको आवर्तकाल कहते हैं, ठीक है। अब मान के चलो कहीं लिखा है, ये देखो फ्रिक्वेंसी आपकी एफ बराबर पचास हर्ट्ज लिखी है, इसका मतलब क्या है, एक सेकंड में कितनी, कितनी बार ये जा रही है एक सेकंड में। देखो फ्रिक्वेंसी बराबर क्या होता है, देखो फ्रिक्वेंसी पचास हर्ट्ज का मतलब क्या है, पचास आवर्त प्रति सेकंड, यानी आवर्त बटे समय, आवर्त बटे सेकंड, पचास आवर्त एक सेकंड में पचास आवर्त कंप्लीट हो रहे हैं, फ्रिक्वेंसी का ये मतलब है, ठीक है। आवर्तकाल का मतलब क्या है कि एक आवर्त कंप्लीट होने में कितना से समय लगेगा। अब देखो दोस्तों हमें पता है चूंकि पचास आवर्त कंप्लीट होने में कितना लग रहा है समय? एक सेकंड लग रहा है पचास आवर्त कंप्लीट होने में। तो एक आवर्त कंप्लीट होने में कितना समय लगेगा? एक आवर्त कंप्लीट होने में लगा समय ये पचास यहाँ बटे में आ जाएगा। एक एक नियम चल रहा है, एक बटे पचास सेकंड, ठीक है। तो इससे देखो क्या संबंध समझ में आया। इससे ये संबंध संबंध समझ में आया कि जैसे ये पचास हर्ट्ज आपकी आवृत्ति थी, इसको एक बटे पचास लिख दोगे तो आवर्तकाल निकल आएगा। निकल आएगा कि नहीं? ये समझ में आया। तो यहीं से ये फॉर्मूला बना क्या कि फ्रिक्वेंसी बराबर एक बटे टी, ठीक है। यानी आपको अगर आवर्तकाल पता है तो आप एक बटा आवर्तकाल कर दोगे, वो फ्रिक्वेंसी आ जाएगी। और या फिर इसका जस्ट उल्टा टी को इधर कर दिया, एफ को इधर ले आए, पक्षांतर कर दिया, तो आवर्तकाल बराबर कितना, एक बटे एफ हो जाएगा। ये इनके बीच में सिंपल सा संबंध है, एक एक नियम के माध्यम से हम समझ सकते हैं, ठीक है। इस पर आज की परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था। राम प्रकाश केवट जी जिन जिन्होंने आज प्रश्न आज पे, पेपर दिया था और उन्होंने कमेंट के माध्यम से हमें ये प्रश्न बताया। उन्होंने कहा कि प्रश्न आया था, यदि आवृत्ति एक हर्ट्ज है तो आवर्तकाल कितना होगा। अब देखो दोस्तों, ये बहुत ही सिंपल था। एक हर्ट्ज आवृत्ति होने का मतलब है एक सेकंड में एक आवर्त पूरा किया जा रहा है। कितना आवर्त पूरा किया जा रहा है एक सेकंड में? एक आवर्त। तो दोस्तों एक आवर्त कितने से समय, आवर्तकाल क्या होता है? एक आवर्त को पूरा करने में लगा समय। एक आवर्त आवर्त बार बार बोलते हैं तो थोड़ा समझ में नहीं आता, एक्चुअली दिमाग में नहीं जाता। अपन चक्कर बोलेंगे, एक चक्कर पूरा करने में या फिर एक पीरियड, एक पीरियड कंप्लीट करने में पूरा टाइम। तो एक पीरियड कंप्लीट करने में एक ही सेकंड तो लग रहा है, तो आवर्तकाल कितना हो जाएगा? एक सेकंड हो जाएगा। ये आज का प्रश्न था, ठीक है। अब जैसे मान के चलो थोड़ा और घुमा के पूछ दें कि मान लो उनने बोल दिया आवृत्ति आपकी पचास हर्ट्ज है तो आपका आवर्तकाल कितना है, तो हमको पता चल गया कि एक सेकंड में कितने चक्कर लगते हैं, पचास चक्कर लगते हैं। तो एक चक्कर लगने में कितना समय लगेगा, तो हम ऐसे एक एक नियम से समझ लिया करें। अगर मान के चलो ये भूल गए एफ बराबर एक बटे टी होता है या टी बराबर एक बटे एफ होता है, दिमाग में नहीं आया, तो आप लिखेंगे चूँकि पचास चक्कर लगाने में लगा समय एक सेकंड, इसलिए एक चक्कर लगाने में समय कितना समय लगेगा, एक बटे पचास सेकंड। तो एक बटा पचास हो जाएगा, तो आवर्तकाल कितना आ जाएगा, एक काट है, देखो फ्रिक्वेंसी दी है पचास हर्ट्ज, तो आवर्तकाल कितना हो जाएगा, एक बटे पचास, इसका भाग दे देंगे तो दशमलव जीरो दो सेकंड, कितना, दशमलव जीरो दो सेकंड आपका आवर्तकाल हो जाएगा। इसी तरीके से आवृत्ति और आवर्तकाल पर भी प्रश्न पूछे जाते हैं, थोड़ा बहुत घुमा दिया जाता है वो भी बता देंगे। अब यहाँ देख लें, हम इसको देख लें, ऐसा सवाल पहली शिफ्ट में पूछा गया था, जब मतलब पहले पिछले दिन जिस दिन संस्कृत का एग्ज़ाम था उसी के अगले शिफ्ट में जो पेपर था ना, उसमें इसी पैटर्न पे सवाल पूछा गया था। उनमें जैसे मान लो, आप मान के चलो एक सवाल मैं करा दूंगा, पहले ये मान लो कि तरंग की आवृत्ति 20 हर्ट्ज है। 20 हर्ट्ज आवृत्ति का मतलब है 20 चक्कर एक सेकंड में कंप्लीट हो जाते हैं, और तरंग दैर्ध्य 5 सेंटीमीटर है। तरंग दैर्ध्य का मतलब वेवलेंथ, वेवलेंथ यानी एक चक्कर में कितनी दूरी तय की गई, ये देख लेना बार बार है कि नहीं। तरंग दैर्ध्य यानी एक चक्कर में कितनी दूरी तय की गई।
अब आपको क्या निकालना है, आपको मान लो तरंग की स्पीड निकालनी है, तरंग की गति निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे तरंग की गति? देखो मैं बताऊं, तरंग की गति क्या होती है। गति दोस्तों ये होती है, तरंग की गति यानी कि एक एक इकाई समय में तरंग एक सेकंड में, मान लो मीटर पर सेकंड में निकालना है, तो हमें एक सेकंड में तरंग ने कितनी दूरी तय करी है मीटर में वो पता चल जाए तो हम गति निकाल लेंगे। तो हम एक काम करते हैं, हम निकाल लेते हैं कि कितने समय में कितनी दूरी तय हो रही है, ये निकालते हैं। तो देखो कैसे निकलेगा। हमें पता है कि आवृत्ति 20 हर्ट्ज है, यानी एक सेकंड में कितने चक्कर लग रहे होंगे, 20 चक्कर लग रहे हैं, हमने लिख दिया। एक सेकंड में कितने चक्कर हैं, 20 चक्कर हैं, हमने लिख दिया। अब देखो एक चक्कर में कितनी दूरी तय की जा रही है, 5 सेंटीमीटर। कैसे पता? क्योंकि तरंग दैर्ध्य 5 है। एक चक्कर में कितनी दूरी, 5। तो एक बात बताओ, ये 20 चक्कर जो लग रहे हैं ना, 20 चक्कर में कितनी दूरी, एक चक्कर में 5, तो 20 चक्कर में कितनी, 20 गुणा 5, 20 गुणा 5 कितनी हो जाएगी आपकी, 100 सेंटीमीटर। अब दोस्तों जो 20 चक्कर लग रहे हैं वो एक ही सेकंड में लग रहे हैं, तो हमको समय पता चल गया कि एक सेकंड में कितनी दूरी तय हो रही है, 100 सेंटीमीटर। तो गति कितनी हो जाएगी, गति बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। तो दूरी कितनी है, 100 सेंटीमीटर बटे समय कितना है, एक सेकंड। तो आपका क्या आंसर आ जाएगा, 100 सेंटीमीटर बटे सेकंड, 100 सेंटीमीटर प्रति सेकंड। मीटर पर सेकंड में बताना होगा, सेंटीमीटर को मीटर में चेंज कर देंगे, किलोमीटर प्रति सेकंड में बताना होगा तो वो चेंज कर लेंगे अपन, ठीक है। 100 सेंटीमीटर बराबर कितना हो जा होता है आपका, एक मीटर। तो आप क्या कर देंगे, एक मीटर प्रति सेकंड आपकी तरंग की गति आ जाएगी, ठीक है। इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। कोई इसमें बहुत, कोई आप कोई फार्मूला याद मत करो, क्योंकि फार्मूला अगर आप रटोगे तो फिर वहाँ पर सवाल बहुत सरल जब आता है तो आपके बेसिक कंसेप्ट ही आपको दिमाग में आते हैं, और ये तो इतना सरल है, इसमें कुछ ज़्यादा सोचने समझने की ज़रूरत नहीं है। एक और सवाल करते हैं, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा अगर आ भी रहा है तो। किसी तरंग द्वारा तीन मिनट में तय दूरी ज्ञात करें जिसकी आवृत्ति इतनी और वह तरंग दैर्ध्य इतना है। ऐसा लगभग क्वेश्चन पहली शिफ्ट में था, ठीक है। तरंग तीन मिनट में कितनी दूरी तय करती है ये बताना है, आवृत्ति दी है, तरंग दैर्ध्य दिया है। देखो आवृत्ति का मतलब क्या है, एक सेकंड में कितने चक्कर लग रहे हैं, पचास चक्कर। एक चक्कर की हमको चक्कर तो चाहिए नहीं, हमको तो ये चाहिए कि एक सेकंड में दूरी कितनी तय हो रही है। तो एक सेकंड में दूरी कैसे पता चलेगी, ऐसे पता चलेगी हमें। देखो एक चक्कर की दूरी पता है, तरंग दैर्ध्य यानी एक चक्कर में कितनी दूरी, एक चक्कर में दस सेंटीमीटर, तो पचास चक्कर में कितनी, पचास गुणा दस पाँच सौ सेंटीमीटर। कितनी दूरी तय हो जाएगी, पाँच सौ सेंटीमीटर। पाँच सौ सेंटीमीटर बराबर कितना होता है, पाँच मीटर। अब आपको कितने सेकंड की दूरी तय करनी है, आपको तीन मिनट की दूरी तय करनी है। तीन मिनट यानी एक सौ अस्सी सेकंड की दूरी तय करनी है कि एक सौ अस्सी सेकंड में कितनी होगी। एक सेकंड में पाँच मीटर दूरी तय होती है तो एक सौ अस्सी गुणा पाँच मीटर बराबर कितना आ जाएगा, गुणा करेंगे नौ सौ मीटर आ जाएगा।
तो हम बता देंगे कि जो तरंग है वो तीन मिनट में 900 मीटर की दूरी तय करेगी। ऐसा सवाल आया, कोई ज़्यादा इसमें कुछ सोचना है, बस थोड़ा सा लॉजिक है, आपको बस पता होना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों और आगे देखेंगे इस पे किस किस तरीके के प्रश्न बन सकते हैं। मैंने कुछ भी छोड़ छोड़ा नहीं है, जितना दिमाग में आया सारी चीज़ें लिख ली हैं। अब ये देखो ध्वनि तरंगों से संबंधित कैसे प्रश्न आएंगे। ध्वनि तरंग क्या दोस्तों, सबसे पहले तो ये समझ लो आप, ध्वनि तरंग, लाइट, प्रकाश तरंग, कोई भी तरंग हो, तरंग का सवाल आएगा आपको ये ये जो ये इतना पढ़ाया ना, इतने में से ही आ जाएगा। कोई भी तरंग, उसके आगे चाहे ध्वनि लिखा हो चाहे कुछ लिखा हो, उससे आपको नहीं घबराना। आपको तो बस इसी आधार पे ये ये फ्रिक्वेंसी, तरंग दैर्ध्य, इन्हीं के आधार पर सवाल सॉल्व करना है, चाहे कोई तरंग आ जाए, कोई अलग चीज़ें नहीं होती हैं, ठीक है। इसीलिए मैंने यहाँ पे आपको ये ध्वनि कराया है, ठीक है। ध्वनि तरंग की तरंग दैर्ध्य तथा आवृत्ति उसके वेग से किस प्रकार संबंधित है, ऐसा कोई फॉर्मूला निकालने के लिए आ जाए तो हम देखो इसको बहुत आराम से समझेंगे, ये सवाल कर लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए हमको बस पता होना चाहिए, देखो वेग क्या होता है। वेग यानी कि आप ये मान के चलो, वेग यानी एक सेकंड में कितनी दूरी तय हो गई, वेग यानी मीटर पर सेकंड में मान के चलो आपको वेग निकालना है। इसका मतलब क्या होता है कि एक सेकंड में कितनी दूरी तय हो रही है, उसी को तो वेग कहेंगे आप। एक सेकंड में कितनी, जैसे मीटर पर सेकंड में आपको क्या निकालना है, वेग निकालना है, तो इसका मतलब है एक सेकंड में कितनी दूरी तय होगी, ठीक है, उसी को अपन वेग कहेंगे। तो वेग बराबर क्या है, वेग बराबर एक सेकंड में तय दूरी। तो देखो हमें पता है, सबसे पहले तो हम ये लिख लें कि एक सेकंड में कितने चक्कर चल चले जाते हैं, बताओ एक सेकंड में कितने चक्कर होंगे, फिर एक चक्कर की दूरी कितनी होगी, तो हमें दूरी पता चल जाएगी कि नहीं एक सेकंड में। अब दोस्तों जो आवृत्ति होती है वो क्या होती है, एक सेकंड में चले गए चक्कर। आवृत्ति को चलो हम एफ लिख लेते हैं, पूरा लिखना पड़ेगा, आवृत्ति एफ, एफ बराबर यानी एक सेकंड में चले गए चक्कर, मान मान के चलो दस चक्कर हैं, दस, ठीक है, और तरंग दैर्ध्य मान के चलो आपकी पाँच से पाँच मीटर है, पाँच मीटर, ठीक है। अब आपको जैसे मान के चलो फ्रिक्वेंसी मिल गई, यानी एक सेकंड में दस चक्कर चले जा रहे हैं, आपको एक सेकंड में दस चक्कर नहीं बताने, आपको ये बताने कितनी दूरी एक सेकंड में चली गई। अब हमको पता है एक एक चक्कर की दूरी पाँच मीटर है, तो दस चक्करों की दूरी कितनी हो जाएगी, दस गुणा पाँच, यानी यहाँ पाँच का गुणा करना पड़ेगा, पाँच यानी क्या, तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य को लैम्डा कह देते हैं, ठीक है। तो वेग बराबर क्या हो जाएगा, एफ गुणा लैम्डा। तो वेग, तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति में ये संबंध है, वेग बराबर तरंग दैर्ध्य गुणा आवृत्ति। रटना नहीं है, कोई रटने की जरूरत नहीं है। वैसे ही आपको पता है वेग क्या होता है, तुरंत संबंध निकाल दोगे, जरूरी थोड़ी इसको रट लिया इससे क्वेश्चन बना दो, वहाँ थोड़ा और घुमा के कुछ और के बीच में संबंध पूछ लें, है कि नहीं। इसलिए आप इसको समझने का प्रयास करें, अगर समझ में नहीं आता तो कमेंट में बताएं मुझे, ठीक है, नहीं तो किसी भी और आपके आसपास कोई बच्चा हो उससे पूछ लें जो सातवीं आठवीं में पढ़ता हो, है कि नहीं।
अब पर चलते हैं ये वाला प्रश्न। अरे किसी, देखो ये पूरी स्क्रीन में नहीं आ रहा है, मैं आपको पहले इतना दे दूं, इससे आप सवाल पढ़ लें। किसी दिए हुए माध्यम में एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति इतनी है और उसका वेग इतना है, इसकी तरंग दैर्घ्य की गणना करो, इसकी तरंग दैर्घ्य की गणना करो। दो, दोस्तों देखो, अभी थोड़ी देर पहले ही हमने क्या था, वेग का फॉर्मूला देखा था। अभी मैं फॉर्मूले से कराता हूँ। वेग बराबर क्या होता है, आवृत्ति गुणा तरंग दैर्घ्य। वेग 440, ठीक है, आवृत्ति कितनी है 220। ये सारे एनसीईआरटी के क्वेश्चन हैं, ठीक है। और लैम्डा कितना है, लैम्डा, लैम्डा निकालना है तरंग दैर्घ्य, तो यहाँ से ये कटा तो लैम्डा किसमें दूरी आएगी, ये मीटर पर सेकंड लिखा है तो मीटर में आ जाएगी 2 मीटर। तो लैम्डा कितना हो जाएगा आपका, 2 मीटर। वो फॉर्मूला याद है तो ऐसे कर सकते हैं, अगर फॉर्मूला मैंने मना ही कर दिया, फॉर्मूला याद करने की ज़रूरत ही नहीं है, आप वैसे भी समझ लो। वैसे कैसे समझ में आएगा देखो, आपको बस बेसिक कंसेप्ट पता होने चाहिए, वैसे भी समझ जाएंगे। किसी दिए हुए माध्यम में एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति 220 हर्ट्ज है, इसका मतलब क्या है, एक सेकंड में कितने चक्कर चले जा रहे हैं, एक सेकंड में 220 चक्कर, साइकिल लिखे दे रहा है, साइकिल सी वाई, एक सेकंड में 220 चक्कर चले जा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ एक सेकंड में दूरी भी दे दी है, एक सेकंड में कितनी दूरी चली जा रही है, 440 मीटर। और हमने यहाँ पे डिस्टेंस, एक सेकंड में कितनी डिस्टेंस कवर करी वो भी लिख दे रहा है, 440 मीटर। हमको क्या एक चक्कर में कितनी डिस्टेंस हुई है ये बताना है। हमें पता है कि 220 चक्कर एक सेकंड में हो रहे हैं और एक सेकंड में इतनी दूरी हो रही है। इसका मतलब क्या है, 220 चक्कर चलने में 440 मीटर की दूरी तय हुई। इसका मतलब क्या है कि 220 मीटर चक्कर चलने में 440 मीटर की दूरी तय हुई, यानी कि एक चक्कर में कितनी दूरी तय हुई, 2 मीटर। और एक चक्कर में जो दूरी तय होती है, एक साइकिल में जो दूरी तय होती है, उसको हम तरंग दैर्घ्य कहते हैं। तो आपकी यहाँ से भी आ गई, मतलब आपको फॉर्मूला भी रटने की कोई खास ज़रूरत नहीं थी। अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। अब बढ़ते हैं, देखो दोस्तों अलग टाइप का इस तरीके का कोई प्रश्न आ जाए, ठीक है। एक ध्वनि स्रोत से 450 मीटर की दूरी पर बैठा हुआ कोई मनुष्य 500 हर्ट्ज की ध्वनि सुनता है। स्रोत से मनुष्य के पास पहुंचने वाली दो क्रमागत संपीड़नों में कितना समय अंतराल है? दोस्तों ऐसे सवाल भी आएंगे, ठीक है, आपको कठिन लगेंगे, ले, लेकिन बेसिक कंसेप्ट जिसे पता है उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों जैसे मान लो अभी हमने एक तरंग देखी थी, ठीक है, इस तरंग में क्या होता था, ये अधिकतम बिंदु, अधिकतम बिंदु, न्यूनतम बिंदु, इस तरीके से रहता था। एक अधिकतम बिंदु से लेकर दूसरे अधिकतम बिंदु तक की दूरी को हम तरंग दैर्घ्य कहते थे। इसको एक साइकिल कहते हैं। ये एक साइकिल कंप्लीट हो गया, यहाँ से गिनोगे तो यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, यहाँ पे, है कि नहीं, कहीं से भी किसी भी पॉइंट से देखा जा सकता है, उसको एक साइकिल कहते हैं। ऐसी जो ध्वनि तरंग होती हैं वो हवा में चलती हैं। ध्वनि तरंग को माध्यम की ज़रूरत होती है, माध्यम के कणों में वो क्या उत्पन्न करती हैं, संपीड़न और विरलन, संपीड़न और विरलन के माध्यम से चलती हैं।
संपीड़न विरलन क्या होता है, ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है आपको, लेकिन इतना समझ लो, जैसे जो, जैसे ध्वनि चल रही है, आपके जो कण हैं वो पास पास आ जाते हैं कुछ हिस्से में और कुछ हिस्से में दूर दूर जाते हैं। इनका एक फिक्स पैटर्न होता है चलने का, फ्रिक्वेंसी के हिसाब से, ठीक है, तरंग दैर्ध्य और उनके हिसाब से। तो दो क्रमागत जो संपीड़न होते हैं उनको आप यही मान के चलो, ये हाईएस्ट पॉइंट ही मान के चलो संपीड़न को, उनको ये लोएस्ट पॉइंट मान के चलो, ऐसा ही मान के चलो। तो इनके बीच की जो दूरी है उसको क्या कहेंगे, तरंग दैर्ध्य। इन यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जो समय लगेगा उसको क्या कहोगे आप, आवर्तकाल। आवर्तकाल यानी एक एक चक्कर पूरा करने में लगा समय है कि नहीं, वही तो कहेंगे एक चक्कर पूरा करने में लगा समय। तो ऐसे ही दो क्रमागत संपीड़नों के बीच का जो समय अंतराल है वो आपका कुछ नहीं है, आवर्तकाल ही है। आपको टी निकालना है, टी आवर्तकाल। अब आपको पता है आवर्तकाल और आवृत्ति में क्या संबंध होता है। आवृत्ति आपकी दी है 500 हर्ट्ज, आवर्तकाल बराबर एक बटे एफ होता है। ये अब आपको एक चीज़ और समझ में आ गई, ये जो 450 मीटर दूरी पर बैठा हुआ है मनुष्य, उस मनुष्य से मनुष्य ध्वनि स्रोत की स्रोत का आवर्तकाल थोड़ा ही बदल पाएगा, ये कोई मतलब नहीं है। ये साढ़े चार सौ आपको बहकाने के लिए दिया गया है केवल। तो टी बराबर क्या, एक बटे एफ होता है, आपको केवल ये पता होना चाहिए। तो टी बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ एफ बराबर कितना है 500 हर्ट्स, तो कितना आ जाएगा एक बटे पाँच सौ, भाग दे दोगे तो कितना आ जाएगा दशमलव जीरो जीरो दो सेकेंड। तो आपका आवर्तकाल कितना हो जाएगा दशमलव जीरो जीरो दो सेकेंड। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। आई बात समझ में? इस तरीके के घुमा के भी प्रश्न दिए जा सकते हैं। प्रश्न में कुछ नहीं है, टी बराबर एक बटे एफ लगाना था, लेकिन ये आपको दे दिया साढ़े चार सौ, आप कुछ कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। ये सारे एनसीईआरटी के क्वेश्चन हैं, एनसीईआरटी क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है और इसी तरीके के प्रश्न भी पूछे जा रहे थे, तो मैंने ये ले लिए। बहुत सोच समझ के एक एक क्वेश्चन मैंने यहाँ पर उठाया है, ठीक है। तो अच्छे से देखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ठीक है, और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिए। अब दोस्तों प्रतिध्वनि, अगर देखो ध्वनि पर प्रश्न आया है तो हो सकता है अभी देखो तीन दिन और पेपर चलना है, तो कहूँ प्रतिध्वनि पे आ जाए, तो प्रतिध्वनि भी कोई कठिन नहीं है, कर लेते हैं। प्रतिध्वनि का मतलब बेसिक कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। प्रतिध्वनि क्या है, जैसे आप बोलते हो ना, कभी-कभी आवाज़ लौट के आपके पास आ जाती है, तो वो कहीं ना कहीं से तो लौट के आ ही रही होगी, तो उसको हम प्रतिध्वनि कहते हैं। तो जैसे मान के चलो, जैसे ये एक आ, एक लड़का, ये रहा एक लड़का, इसने बोला कुछ, हे राम, और यहाँ तक गया और यहाँ से लौट के आ गया, तो इसको हम क्या कहेंगे, परावर्तक सतह। यहाँ से परावर्तित होके वापस इसके पास आ गया। तो दो, दोस्तों यहाँ देखो, ये जो ध्वनि है, ध्वनि को कुछ नहीं, ऐसे मान के चलो कोई एक बॉल है, ध्वनि वोनी इन पे ज़्यादा आपको टेंशन नहीं लेना है कि मतलब ये कितनी दूरी चली, वो सब दूरी के नियम, गति के नियम हर जगह सेम लगेंगे आपके, है कि नहीं, चाहे वो ध्वनि चलता हो, चाहे प्रकाश चलता हो, चाहे बॉल चलती हो, है कि नहीं। तो आप ऐसे मान के चलो यहाँ से ये गई ध्वनि और फिर लौट के आ गई यहाँ पे, ठीक है।
अब वो सवाल पढ़ते हैं हम। कोई प्रतिध्वनि तीन सेकंड पश्चात सुनाई देती है, इसका मतलब है तीन सेकंड पर हमने अभी बोला और तीन सेकंड बाद वो सुनाई देगी। इसका मतलब है जैसे इस आदमी ने बोला तो डेढ़ सेकंड तो यहाँ से यहाँ तक जाने में लगेंगे और डेढ़ सेकंड वापस आने में लगेंगे, क्योंकि दूरी बराबर है, है कि नहीं, यहाँ से जाने में वही आने में प्रतिध्वनि, ठीक है। तो तीन सेकंड बाद उसको प्रतिध्वनि सुनाई दी। अब देखो ध्वनि की चाल दे दी 342 मीटर पर सेकंड, तो श्रोता तथा परावर्तक सतह के बीच की दूरी कितनी है, ये दूरी ज्ञात करनी है। ये श्रोता खड़ा है और ये परावर्तक सतह है, ये बीच की दूरी ज्ञात करनी है। अभी आप सबसे पहले आपको पता है ध्वनि आपकी टोटल कितने देर तक चली, जब तक आपने बोली उसके बाद फिर आपको सुनाई दी, उसने कितनी दूरी तय करी, ये डी तय करी, पहले यहाँ से यहाँ तक गया डी दूरी तय कर ली, वहाँ से यहाँ तक आया कितनी दूरी, फिर डी दूरी तय कर ली, टोटल कितनी दूरी तय कर ली ध्वनि ने आपकी टू डी, टू डी कर ली। हमको पता है ध्वनि की चाल है 342 मीटर पर सेकंड, यानी एक सेकंड में ध्वनि कितना चलती है, 342 मीटर चलती है, एक सेकंड में 342 मीटर चलती है, तो तीन सेकंड में कितना चलेगी, तीन सेकंड में 342 गुणा तीन। अब देखो गुणा करो, गुणा करा हमने 900, 120 और 6, कितना हो गया? छः दो दस, हज़ार छब्बीस। तो आपका कितना मीटर तय हो गया, हज़ार छब्बीस मीटर तय हो गया, ठीक है, टोटल। अब आपको क्या है, टोटल तय हुआ है हज़ार छब्बीस मीटर। आपको श्रोता व परावर्तक सतह के बीच की दूरी यानी केवल डी बताना है, तो डी ये दो का भाग दे देंगे यहाँ, तो डी कितनी हो जाएगी? 513 मीटर। तो श्रोता व परावर्तक सतह के बीच की दूरी कितनी हो गई, 513 मीटर हो गई। इस तरीके के भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अब दोस्तों एक और महत्वपूर्ण टॉपिक है सरल लोलक, और मैंने सरल लोलक देखो बहुत बड़ा टॉपिक है, सरल आवर्त गति से भी संबंधित कोई प्रश्न आएगा तो आपको ऐसे ही आंसर लगाने हैं, लेकिन फिर भी जहाँ तक मेरा अंदाज है इससे बाहर नहीं जाएगा अगर इससे सवाल आएगा तो। देखो सरल लोलक क्या होता है दोस्तों, जैसे आपको पता ही है, जैसे आपने यहाँ पे ये एक बिंदु है, यहाँ पे बांध दिया है कुछ और नीचे एक बॉल बांध दी है। अब यही बॉल को कहीं से भी छोड़ोगे तो ये इस तरीके से ऐसे सरल आवर्त गति करने लगेगी, ठीक है। क्या होती है सरल आवर्त गति वो सब समझेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, कुछ नहीं बता रहे हैं हम, केवल इतना बता रहे हैं ऐसे ऐसे करने लगता है, उसको अपन सरल लोलक कहते हैं, ठीक है। अब इसके अंत बिंदु क्या होते हैं, अंत बिंदु जैसे मान लो ये एकदम बीच का बिंदु कहेंगे इसको, और यहाँ एकदम मैक्सिमम पॉइंट पे इससे ऊपर नहीं जा रहा है तो यहाँ से वो लौट के आएगा, फिर इससे ऊपर नहीं जा रहा है यहाँ से लौट के आएगा, इनको अंत बिंदु कहेंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर ये देखो, ये जो जितना भी मैंने लिखा है ऐसे सवाल पूछे जा सकते हैं। जैसे पहला क्या है, सरल आवर्त गति करने वाला जब अपनी गति के अंत बिंदुओं से गुजरता है तो उसका वेग व गतिज ऊर्जा कितनी होती है। दोस्तों देखो वेग क्या होता है, v, वेग आपका, गतिज ऊर्जा होती है एक बटे दो एम we square, द्रव्यमान गुणा और ये उसके स्पीड का स्क्वायर, इसको एक बटे दो एम we square को अपन गतिज ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। अगर कोई गति कर रहा है, गूढ़न गति कर रहा है, उसमें गूढ़न गति भी जोड़ देते हैं, वो फिर आगे का है, वो वर्ग एक वालों का है, ठीक है, आपको चिंता नहीं करनी उसकी। तो दोस्तों क्या है, अब ये पूछ रहा है इन पॉइंट पर आपकी ये जो अंत बिंदु है यहाँ पर आपका वेग कितना होगा। एक बात बताएँ, जैसे ये यहाँ से चला है, यहाँ से चला, यहाँ से चला, वो इस दिशा में चल रहा था, उसके बाद यहाँ से वो फिर से वापस चला, वापस आया होगा। तो देखो यार, जैसे वो यहाँ से यहाँ तक गया, उसके बाद उसकी धीमे धीमे स्पीड, जैसे जैसे ये ऊपर जाता है उसकी स्पीड कम होती जाती है और इस पॉइंट पर उसकी स्पीड ज़ीरो हो जाती है, तभी तो वो फिर से बैक में आएगा, फिर उस वो बैक में आने लगता है। तो इस पॉइंट पर उसकी स्पीड कितनी होती है, ज़ीरो। तो यहाँ पर उसका कितना वेग कितना होता है, शून्य। अंत बिंदुओं पर वेग शून्य होता है, v बराबर जीरो यहाँ पे फॉर्मूले में रखेंगे गतिज ऊर्जा के, तो गतिज ऊर्जा भी आपकी कैसी हो जाएगी, शून्य। ठीक है, ना केवल सरल लोलक में बल्कि कोई भी सरल आवर्त गति कर रहा होगा उसमें। ठीक है, तो इन पॉइंटों पर आपकी गतिज ऊर्जा भी शून्य होगी और वेग भी शून्य होगा, तो इसका आंसर जीरो। ऐसा ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है अलग-अलग एग्जामों में। ठीक है, अब दूसरा देखें हम, आ ये सवाल तो मतलब फेवरेट है, एसएससी वगैरह में पूछा जाता है बहुत और काफ़ी जगह पूछा गया है। आवर्तकाल किस पर निर्भर नहीं करता, ऐसे पूछ देंगे सरल लोलक का आवर्तकाल किस पर निर्भर नहीं करता। तो दोस्तों ये रहा आवर्तकाल का फॉर्मूला, सरल लोलक का जो आवर्तकाल है वो उसका ये फॉर्मूला है, आवर्तकाल टी बराबर टू पाई। आवर्तकाल क्या होगा पहले ये समझ लो। ये आपका सरल लोलक यहाँ पे अभी लोलक, ये लोलक यहाँ से यहाँ तक आ गया, फिर लौट के यहाँ पे आ गया, फिर यहाँ पे गया और फिर लौट के यहाँ पे आ गया। इतने समय को, इतनी दूरी को उसने कितनी देर में तय किया उसको आवर्तकाल कहेंगे। इसको एक आवर्त कहेंगे, एक चक्कर कहेंगे। ठीक है, कंप्लीट। तो ये आवर्तकाल हुआ। तो आवर्तकाल का फॉर्मूला होता है two pi under root L upon G, two pi under root L upon G. L क्या है यहाँ पर, एल है लंबाई किसकी, इस धागे की लंबाई, एल है इस धागे की लंबाई। ठीक है, और जी क्या है, गुरुत्वाकर्षण नियतांक है आपका। जी की वैल्यू 9.8 या फिर सवाल में जैसा दिया हो, सवाल में 10 दिया हो तो सवाल में 10 रख देंगे। ठीक है, इस तरीके से जी की वैल्यू रख देते हैं। तो दोस्तों यहाँ देखो, वहाँ पर ऑप्शन दिए रहेंगे कि लोलक की लंबाई पर, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल पर, इन दोनों पर निर्भर करती है, ऐसे करके दिए रहेंगे। एक ऑप्शन द्रव्यमान भी दिया रहेगा, तो द्रव्यमान पर आवर्तकाल कोई पर असर नहीं करता। ठीक है, तो आवर्तकाल किस पर निर्भर नहीं करता, द्रव्यमान पर। सवाल कभी कभार ऐसे पूछ दें कि एक एक किलो का हमने लोलक लेके और ऐसे पकड़ के छोड़ दिया, और एक हमने पाँच किलो का लोलक लेके और उस पकड़ के छोड़ दिया, और लंबाई सेम है इस धागे की, और पूछेंगे कि बताओ किसका आवर्तकाल ज़्यादा होगा, तो बच्चे के दिमाग में क्या जाएगा, ये भारी है इसका ज़्यादा या कम होगा, ये हल्का है, अलग-अलग ज़रूर होगा, जबकि अलग नहीं होगा, द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता। तो इस तरीके से घुमा के भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तीसरा पॉइंट यहाँ देखेंगे कि यदि किसी लोलक को पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे ले जाया जाए तो घड़ी के आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। ये रही आपकी पृथ्वी, पृथ्वी तल से ऊपर ले जाओगे तो जो जी का मान होता है वो कम होने लगता है। अब देखो नीचे जी आ रहा है बटे में, तो बटे वाली संख्या जितनी छोटी होगी आपकी ये संख्या उतनी ही बड़ी होती जाएगी, ये जितनी कम होती जाएगी टी उतना बढ़ता जाएगा, यानी जी में, जी के मान में कमी होगी तो टी आपका बढ़ेगा। एल के मान, एल इसके समान पाती है, एल के मान में बढ़ोतरी होगी तो टी भी बढ़ेगा, एल के मान में घटोतरी होगी तो टी भी घटेगा। तो आपका जैसे जैसे जी बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे आपका जी बढ़े, अब देखो ऊपर जाएंगे तो जी क्या होगा, घटेगा, जी घटेगा तो टी क्या होगा, बढ़ेगा। यानी कि और ऐसे ही अगर पृथ्वी के तल के भीतर जाते हैं, भीतर जाते हैं तो भी जी का मान में कमी आती है। क्या आती है, कमी। तो जैसे जी, जैसे हम पृथ्वी के तल के ऊपर जाएंगे या नीचे जाएंगे तो जी का प्रभाव क्या, जी कम होगा तो टी आपका बढ़ेगा। आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बढ़ेगा। ठीक है, इस तरीके से। अब दो, दोस्तों ऐसा भी प्रश्न आ जाता है गर्मियों और सर्दियों वाला कि गर्मियों में लोलक के आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ता है। अब मान के चलो ये धागा ऐसा है, लोहे का धागा है या फिर कोई भी धातु का धागा है, गर्मियों में क्या है ये एक्सपेंड हो जाती है, बढ़ जाती है हल्की सी लंबाई, ठीक है, गर्मी के कारण। तो जैसे ही लंबाई बढ़ेगी, लंबाई बढ़ी तो आवर्तकाल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो गर्मियों में लोलक का आवर्तकाल बढ़ जाता है अगर ये वाला जो धागा है ये आपका ये धातु का है, ठीक है। सर्दियों में लोलक का आवर्तकाल क्या हो जाता है, सर्दियों में ये सिकुड़ जाता है, तो ये टी की लंबाई कम हो जाएगी, एल की लंबाई कम हो जाएगी तो ये टी भी कम हो जाएगा, तो सर्दियों में आवर्तकाल कम हो जाएगा। चंद्रमा पर ले जाएं तो आवर्तकाल क्या हो जाएगा, हमको पता है जो पृथ्वी पर जी का मान है, चंद्रमा पर जी की वैल्यू जी बटे छः के बराबर है, है कि नहीं। तो यहाँ जी की जगह जी बटे छः लिख देंगे तो छः ऊपर आ जाएगा, तो ये फॉर्मूला हो जाएगा चंद्रमा पर ले जाएंगे तो। तो ऐसे प्रश्न यहाँ पर बन सकते हैं। दोस्तों अभी तो मैंने केवल इन इनके प्रश्न बताए हैं, गति के नियमों से संबंधित प्रश्न भी पूछे जा रहे हैं, दाब को लेकर प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इन पर भी मैं एक लेक्चर आज रात में कंप्लीट करके डाल दूंगा। उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, तो ये अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ जब आप कल परीक्षा देकर आएँ तो हमारे साथ प्रश्न ज़रूर शेयर करें। कोई भी प्रश्न शेयर नहीं कर रहा है, ANALYSIS सबको चाहिए, क्या पूछा गया सबको चाहिए, लेकिन प्रश्न कोई शेयर नहीं करता। आप लोगों से बहुत सही पटवारी और पुलिस की परीक्षा देने वाले छात्र थे, वो तो पूरे पूरे पेपर ले आते थे कि हाँ ये ये आया, मतलब पाँच छः बच्चे मिलके पूरा पेपर समझाते थे, थे कि ये ये पूछा गया है। और आप लोग तो मतलब अपना पेपर दे आते हो, उसके बाद मतलब कोई रिस्पॉन्स ही नहीं है कि हाँ आप बाहर में जाएं सब लोग, क्या करना। चलिए ठीक है, धन्यवाद, जय माता दी।